नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक ऐसी स्टोरी शेयर करने जा रहा हूँ जो शायद ही कभी आपने सुनी होगी, और यह स्टोरी यकीनन गला काट कंपटीशन के इस दौर में आपकी सफलता की डेफिनेशन को चेंज कर देगी। आइए सुनते हैं। केन्यन रनर Abel Mutai केवल कुछ ही मीटर की दूरी पर था अपनी फिनिशिंग लाइन के, पर वो वहाँ पर लगे साइन बोर्ड से कंफ्यूज हो गया और उसको लगा कि उसने फिनिशिंग लाइन को क्रॉस कर लिया है, जबकि ऐसा नहीं था। Abel Mutai के पीछे आ रहे Ivan Fernandez, जो कि एक स्पेनिश रनर थे, उनको समझ में आ गया था कि Abel Mutai जो कि सबसे आगे था वो बिना फिनिशिंग लाइन को क्रॉस किए क्यों रुक गया। Ivan Fernandez ने Abel Mutai को चिल्लाकर ज़ोर ज़ोर से कहा, भागते रहो, क्योंकि Abel Mutai को स्पेनिश लैंग्वेज नहीं आती थी, इसलिए Ivan Fernandez ने Abel Mutai को पीछे से धक्का दिया, जिससे कि Abel Mutai ने फिनिशिंग लाइन को क्रॉस कर लिया और Abel Mutai जीत गया। अब जाहिर सी बात है, सवाल आपके मन में भी आ ही रहा होगा कि जब Ivan Fernandez यहाँ पर जीत सकता था, वो Abel Mutai की उस छोटी सी गलती का फ़ायदा उठा सकता था, तो Ivan Fernandez ने Abel Mutai को जीतने क्यों दिया? यही सवाल जो आपके मन में है, यही वहाँ के एक रिपोर्टर का भी था कि आपने ऐसा क्यों किया। इवान का इस पर जवाब था कि ये मेरा एक सपना है कि एक ऐसा समाज तैयार हो जो कि एक दूसरे की मदद करे, एक दूसरे को जिताने के लिए। रिपोर्टर ने फिर पूछा कि पर आप ये रेस जीत सकते थे, जिस पर इवान का जवाब था, पर इस जीत का कोई सार्थक औचित्य नहीं रहता, ना ही मुझे इस जीत के बाद मिले मेडल्स की कोई गरिमा की अनुभूति होती, और मेरी माँ क्या सोचती मेरी इस जीत के बारे में। तो दोस्तों, हम असल ज़िंदगी में जोड़ तोड़, छल कपट आदि से ज़िंदगी के कुछ रिश्ते जीत तो लेते हैं, पर इस तरह की जीत हमारे आने वाली जनरेशन को क्या मैसेज देगी, ये सोचने वाली बात है। अगर हम इस तरह की जीत में अगर यकीन करेंगे तो यह केवल यही मैसेज देगी कि दूसरे को मजबूत बनाने के बजाय दूसरे की कमजोरियों को फ़ायदा उठाओ। पर क्या इसी तरह के एक आदर्श देश की हम कल्पना करते हैं? बिल्कुल नहीं। इसलिए Ivan Fernandez ने हार के बावजूद जो जीत की एक मिसाल कायम की है, इसी तरह की सोच से हमें आगे बढ़ना है। बेशक हम रेस तो ना जीत पाएँ, पर दिलों पर राज ज़रूर करेंगे। और आखिर में इस स्टोरी को आपके अपनों के बीच ज़रूर साझा कीजिए। जय हिंद, जय भारत।